Hello everyone, आज है 7 मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Brightcom Group के बारे में। देखिए 11 रुपये 25 पैसे का ये शेयर है और पिछले कुछ दिनों से इसने तेज़ी दिखाना शुरू किया है। हालांकि ये वो कंपनी है जिसके ऊपर सेबी ने काफ़ी गंभीर एलिगेशंस लगाए हुए हैं और उसके बाद शेयर में एक बहुत बड़ा करेक्शन देखने को मिला, लेकिन पिछले 4 ट्रेडिंग सेशन से ये लगातार भाग रहा है। वीडियो में बातचीत करेंगे कि तेज़ी की वजह क्या है और भरोसा कर सकते हैं कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 5% की तेज़ी, और देखो जो तेज़ी आती है ना, ऐसा नहीं होता है कि जैसे ही बाजार खुला 5% की तेज़ी आ गई, धीरे धीरे तेज़ी बनती है यहाँ पर और बाद में पूरे दिन के लिए 5% की तेज़ी रहती है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो हालांकि 36% की गिरावट है। देखो लगातार ये गिर रहा था और जब सेबी ने एलिगेशंस लगाए तब तो और फर्दर गिर गया, 10 रुपये से भी नीचे शेयर चला गया। लेकिन पिछले 4 दिनों से इसने तेज़ी दिखाना शुरू किया, हर रोज़ 5% की तेज़ी यहाँ पर लगती हुई नज़र आ रही है। लेकिन अगर हम एक साल की बात करें तब 82% तक गिरा है। देखो ऐसे में बीच बीच में अटेम्प्ट तो किए इसने, ऐसा नहीं कि मतलब गिरा तो बाद में अटेम्प्ट नहीं किया। जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखो, गिर गया था ये, तेज़ी दिखा दी, फिर गिर गया, फिर तेज़ी दिखा, और जब भी तेज़ी दिखाई है ना 5% की अपर सर्किट लगाई इसने हर बार, फिर वापस गिरा, फिर तेज़ी दिखा दी, फिर गिरा, फिर तेज़ी दिखा दी, फिर गिरा, फिर तेज़ी दिखाई, फिर गिरा था यहाँ पर और बाद में फिर से तेज़ी दिखा दी थी, उसके बाद लगातार गिरता गया, अभी फिर से अटेम्प्ट कर रहा है। तो देखो देखा जाए तो एक लगातार एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी शो कर रहा है, लेकिन जो 4 दिनों में तेज़ी आई है उसकी भी वजह है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो भैया काफ़ी बड़े इन्वेस्टर है शंकर शर्मा, उनके पोर्टफोलियो में ये कंपनी है, उनके पोर्टफोलियो में, और छोटी मोटी नहीं बड़ी क्वांटिटी है उनके पास। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो as per the information available on BSE website, the digital marketing company stock price has been hitting upper circuit on continuous basis and now it can be termed as one of the circuit to circuit stocks in Dalal Street. अब यहाँ पर देखा जाए तो तेज़ी हर रोज़ 5% की देखने को तो यहाँ पर मिल ही रही है। और न्यूज़ क्या है, तेज़ी की वजह जो सबसे पहली आई है वो है रीअपॉइंटमेंट को लेकर। रीअपॉइंटमेंट यहाँ पर करी गई है doctor Surabhi Sinha as additional director in the category of non executive independent director of the company, और उनकी रीअपॉइंटमेंट करी गई है जिसकी वजह से ये तेज़ी धीरे धीरे बनना शुरू हुई है। और हालांकि शंकर शर्मा के पोर्टफोलियो में ये कंपनी है और कोई छोटे मोटे नहीं, शंकर शर्मा इस कंपनी के 2.50 करोड़ शेयर्स ओन करते हैं। परसेंटेज वाइज 1.24% की ये होल्डिंग बनती है।
लेकिन देखिए भले ही खबर आई ज़रूर है और जो एलिगेशंस लगाए थे सेबी ने उसके ऊपर इन्होंने कुछ क्लेरिफिकेशन भी दिया है, जैसे कि प्रमोटर के स्टेक सेल को लेकर, लेकिन जो अकाउंटिंग फ्रॉड्स के एलिगेशन उस पर अभी तक इन्होंने कुछ भी नहीं कहा है। हालांकि देखा जाए तो 90% तक की इन्वेस्टर वेल्थ खा चुका है ये। और कंपनी को लेकर अगर हम बात करें तो financial institution invoked the pledge and sold share in the market, company ने ये बोला है, लेकिन कंपनी ने अभी भी कोई रिप्लाई नहीं दिया है उनकी अकाउंटिंग प्रैक्टिस को लेकर। यहां पर अगर हम बात करने जाए तो कंपनी ने बड़ी बड़ी मात्रा में शेयर्स बेचे थे। अब यहां पर देखिए कि what did SEBI से, तो सेबी का जो ऑर्डर था कि प्रमोटर की जो शेयर होल्डिंग है Brightcom Group में वो काफ़ी हद तक मतलब गिरी यहां पर, from 40.45% on March 31, 2014 to 13.96% on 2020 and further to 3.51% on June 30, 2022। तो 40% पे 3.5% पर आ गए। और देखा जाए तो तब शेयर में तेज़ी बन रही थी। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो तेज़ी बन रही थी और जब बड़ी रफ्तार आई थी तब बड़े पैमानों पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। ये वो कंपनी थी जो 1-1.5 रुपए पर ट्रेड हुआ करती थी और शेयर चला गया था इसका 118 117 के करीब। और दूसरी तरफ अगर हम बात करने जाए तो भैया प्रमोटर ने काफ़ी शेयर्स बेचे यहाँ पर, which are artificially propped up by showing higher profits। अब एलिगेशंस भी ये है कि पहले शेयर की प्राइस बढ़ाई गई, बढ़ाने की अगर हम बात करें तो कंपनी में जो प्रॉफिट है वो बड़े पैमाने पर दिखाया गया। अब जाहिर सी बात है जब भी कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस करती है, बड़े प्रॉफिट्स देखती है तो लोग खरीदारी करने आ जाते हैं और ये भी थोड़ा बहुत पंपिंग करते रहते हैं और जैसे ही शेयर में तेज़ी आती है ये बेचना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर to this Brightcom Group said the pledged share sold by lenders over the 6 years period were at rock bottom price. The company and promoter shall present factual data in greater and more granular detail to the SEBI in upcoming submission and the hearing, ये उनका कहना है। लेकिन what remain unanswered, क्या है जिसके बारे में अभी भी आंसर्ड नहीं किया गया। तो in 2022 when investor flagged off the sharp drop in promoter holding, chairman and the company के जो को फाउंडर है become a partner in 4 LPP, जो कंपनीज अलग अलग है वहां पर, ठीक है, वो पार्टनर बने यहाँ पर। These LPPs were been moved from public share holding section to promoter category in April 2022, which show many retail investor tweet in the discontent. And promoter dumped 19% on retail. Then to hide they sudden somehow without any commercial transaction become the partner into those LPP। तो ये बड़ी बात है। इसके अलावा अकाउंटिंग इरेगुलरिटीज़ भी देखने को मिल रही है। और देखो मैंने पहले भी कहा था कि मैं भरोसा नहीं कर रहा हूँ अभी इस कंपनी के ऊपर। मुझे लगता है कि देखो करेक्शन आप देखो तो गिरा है ये, अभी आप इसको ऐसे देख रहे हो कि 117 रुपये का शेयर 11 पे आ गया, लेकिन आप ऐसे भी देख सकते हो इसको कि 2 रुपये का शेयर अभी 11 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और जिस कंपनी में दिक्कत होती है, मैं हमेशा कहता हूँ अवॉइड करो उसमें, चाहे बीच में कुछ भी क्यों ना निकल आए। और अगर मैं इसका ग्राफ देख रहा हूँ तो ऐसा नहीं है, देखो इसने अटेम्प्ट तो मारे हैं बीच बीच में तेज़ी दिखाने के, और जब भी यहाँ पर अटेम्प्ट मारे हैं रिटेल इन्वेस्टर फंसे हैं यहाँ पर। कंपनी के बारे में वॉल्यूम अगर आप देखो तो भैया बहुत बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं, 9 करोड़ के वॉल्यूम से बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। इतना ही नहीं, 100% लोग according to money control user कह रहे खरीदारी करो। मैं अग्री नहीं करता उन लोगों के साथ, मैं नहीं हूँ अग्री करता उन लोगों के साथ। और अभी भी इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स अभी तक आए नहीं है, जैसे आएंगे डेफिनेटली हम उसके बारे में भी बात करेंगे। और कंपनी में अगर आप देखोगे तो पी रेशो 1.59 का है, लेकिन कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है। शेयर होल्डिंग के बारे में भी अगर हम देखें तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास 18.47% की होल्डिंग और बाद में बढ़ाई गई है, पहले प्रमोटर की कम थी यहाँ पर। और अगर हम बात करें तो मतलब जैसे कि मैंने कहा कि जैसे कि न्यूज़ में था कि पहले कंपनी बनाई गई और उसको प्रमोटर में डाल दिया गया, कई सारे एलिगेशंस लगे हैं इनके ऊपर। और देखो इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स अगर आप देखोगे तो भैया शानदार है, रेवेन्यू काफ़ी अप है यहाँ पर। लेकिन जैसे कि सेबी एलिगेशंस लगा रहा है अकाउंटिंग फ्रॉड्स वगैरह के, तो अभी मार्च क्वार्टर का रिजल्ट मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि देखा जाए तो भैया रेवेन्यू तो शानदार है इनके। दिसंबर 2022 में 2865 करोड़ के रेवेन्यू थे और प्रॉफिट अगर आप देखो तो 545 करोड़, बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है ये किसी पेनी स्टॉक्स के लिए। तो मेरे हिसाब से देखो, और अगर आप देखोगे तो ये बढ़ तो रहे हैं, ठीक है। अगर आप ये देख रहे हो कि यार इतना मतलब प्रॉफिट तो बढ़ रहा है, लेकिन अगर आप शेयर प्राइस काउंट करोगे तो वो नहीं बढ़ रहा है, वो लगातार गिर रहा है। भले ही लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने 545 करोड़ का मुनाफा किया, भले ही रेवेन्यू 2865 करोड़ का रहा, लेकिन फिर भी लगातार डिक्लाइन हुआ है। सेबी की तो कमेंट्री अभी आई है, उससे पहले से ही तो ये गिर ही रहा था ना रिजल्ट्स आने के बावजूद भी। तो अगेन मैं कहूँगा नतीजे के ऊपर इस बार काफ़ी ज़्यादा बड़ी नज़र रहेगी और जो रिजल्ट्स ये लोग पेश भी करेंगे ना उस पर सेबी की भी नज़र रहेगी। तो देखना होगा कि कैसे रिजल्ट्स आते हैं। मुझे लगता है कि जो इतने बड़े नंबर्स आए थे ना, शायद इतने बड़े आपको देखने को मिलेंगे नहीं, अब आपको एक्चुअल नंबर शायद देखने को मिलेगा। तो देखते हैं क्या होता है। और अभी के लिए मैं अवॉइड करने की बात करूंगा, जो तेज़ी आ रही है उसका फ़ायदा उठा सकते हो एग्जिट करने के लिए अगर आप फंसे हुए हैं तो, लेकिन फ्रेश बाइंग की सलाह मेरी तरफ से नहीं है यहाँ पर। भले ही किसी बड़े इन्वेस्टर का पैसा लगा है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने और भी कई सारी कंपनी में पैसा लगाया है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो रिस्क वो लोग लेते हैं वैसे हमको भी लेने चाहिए। तो अगेन अवॉइड करने की सलाह है मेरी। अगर कुछ अच्छा निकल कर आ जाएगा डेफिनेटली हम उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन अभी तक वो लग नहीं रहा है। बाकी मर्जी आपकी। वीडियो को यहीं पर एंड करूँगा। पसंद आए तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Brightcom Group लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.